हेलो बच्चों, welcome to NEETSarthi and this is Mohit Sharma, biology educator from NEETSarthi Kota. तो बेटा हम लोग बात कर रहे थे लास्ट क्लास में, हमने हमने देखा कि हम लोग बात कर रहे थे बेटा मैकेनिज्म ऑफ यूरिन फॉर्मेशन के बारे में, यानी कि जो हमारी बॉडी के अंदर है बेटा जो नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट हैं उनको बॉडी से बाहर निकाला जा रहा था और बॉडी से उनको बाहर निकालने के लिए हमने डिसाइड किया कि हम यूरिन का फॉर्मेशन करेंगे और यूरिन के थ्रू उन मटेरियल को बॉडी से बाहर निकाल दिया जाएगा। और यूरिन का फॉर्मेशन करना था तो उसके लिए हमारे पास एक मैकेनिज्म था जिसमें हम लोग सीख रहे थे कि यूरिन का फॉर्मेशन बेटा कैसे किया जाता है, कितने स्टेप्स में किया जाता है, उन स्टेप्स में क्या-क्या प्रोसेस चल रही है, किस तरह से चल रही है, वो सब हम लोग बातें कर रहे थे बच्चों। तो उसमें अगर हम देखें तो मैकेनिज्म के अंदर हमने देखा कि इसमें टोटल तीन स्टेप्स थे, यानी कि जो यूरिन का फॉर्मेशन है, यूरिन फॉर्मेशन में आपके टोटल तीन स्टेप्स लग रहे हैं, यानी जो टोटल यूरिन का फॉर्मेशन हो रहा है बेटा वो आपका कंप्लीट जो है वो तीन स्टेप्स में कंप्लीट होगा, जिसमें जो सबसे पहला स्टेप था वो था हमारा अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। सबसे पहले स्टेप यानी कि अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के अंदर हमने क्या देखा कि जो नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट हमारे ब्लड के अंदर प्रेजेंट हैं वो वेस्ट बेटा आपके सेल्स ने प्रोड्यूस किए मेटाबॉलिक रिएक्शंस में और आपके ब्लड में डाल दिए गए। अब उन प्रोडक्ट को ब्लड से बाहर निकालना था, जो भी वेस्ट था बेटा बॉडी के अंदर वो भी ब्लड में सर्कुलेट कर रहा था, वो ब्लड में पड़ा हुआ था। अब उन मटेरियल को क्या करना था, ब्लड से सेपरेट करना था और इस मटेरियल को ब्लड से सेपरेट करना था। इस सेपरेशन की प्रोसेस को ही हम लोग बोल रहे थे अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। और ये जो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन हो रहा था वो फिल्ट्रेट मेम्ब्रेन से हो रहा था। फिल्ट्रेट मेम्ब्रेन किस किस से मिलकर बनी है, है ना, कौन कौन से प्रेशर लग रहे थे इसमें, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कैसे हो रहा था, कहां हो रहा था, कैसी प्रोसेस थी, ये सारी बातें जो थी बेटा हम लोग लास्ट क्लास में कर चुके थे। यानी कि हमने जो बेटा लास्ट क्लास में अल्ट्रा फिल्ट्रेशन पढ़ रखा था। अब अगर आगे की बात करें तो जो हमारा मैकेनिज्म है यूरिन फॉर्मेशन का, इसमें जो अगले दो स्टेप्स हैं वो है आपका, एक है सिलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन एंड दूसरा है बेटा उसमें आपका ट्यूबुलर सीक्रेशन। आज जब मैं बात करनी है बेटा वो बात करनी है एक तो रीएब्जॉर्प्शन के बारे में और एक हमें बात करनी है ट्यूबुलर सीक्रेशन के बारे में। ये क्या है रीएब्जॉर्प्शन और सीक्रेशन, ये क्या है और ये क्यों कर रहे हैं ना, इसकी जरूरत क्या पड़ रही है। अगर इसके बारे में बात देखें तो बेटा जो हमने लास्ट क्लास में देखा था अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, जैसे अगर मैं बनाना चाहूं बेटा ये है हमारा बोमेन्स कैप्सूल, ठीक है बेटा। अगर मैं बात करूं अपने नेफ्रॉन के बारे में तो ये वाला आपका फर्स्ट पार्ट देख रखा है बेटा, ये वुमेन्स कैप्सूल, ये मैंने दे दिया नंबर वन आपका पीसीटी, ये दे दिया आपका लूप ऑफ हेनले, ये रहेगा आपका डीसीटी और ये रहेगा आपका कलेक्टिंग डक्ट। ये मैंने कुछ आपके रीनल ट्यूब्यूल के पार्ट बताए, ठीक है बेटा। पहला आपका पीसीटी, दूसरा आपका लूप ऑफ हेनले, तीसरा आपका देखा रखा है डीसीटी, और जो फोर्थ है बेटा एक इसमें पार्ट है जिसमें आपके डीसीटीज ओपन हो रहे हैं, नेफ्रॉन ओपन हो रहे हैं, वो आपका क्या है, कलेक्टिंग डक्ट। ये आपके कुछ पार्ट्स हैं, ठीक। अगर अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की बात करें तो जो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन था बेटा वो आपका यहाँ माल्फिशियन बॉडी यानी ग्लोमेरुलस और वुमेन्स कैप्सूल के अंदर हो रहा था। और जो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन का प्रोडक्ट था यानी जो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन से बनके तैयार हो रहा था उसको हम लोग जो है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट कह रहे थे। और वो फिल्ट्रेट कहां रेडी हुआ, वो बेटा आपका जो फिल्ट्रेट था ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट, वो यहां वुमेन्स कैप्सूल से नीचे फिल्टर होकर यहां आपका इकट्ठा हो रहा था। ये अगर बात करें बेटा ये क्या है हमारा, ये है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट। अगर मैं इस फिल्ट्रेट की बात करूं तो ये जो फिल्ट्रेट था अगर इसकी कंपोजिशन देखें कि इसमें क्या-क्या प्रेजेंट था, तो जो बेटा आपका ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट था इसके कंपोजिशन में क्या आपके ब्लड सेल्स थे? नहीं थे, हमारे ब्लड सेल्स नहीं थे, यानी इसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स ये सारी चीजें एब्सेंट हो रखी थी। ये फिल्ट्रेट क्या, क्या सिलेक्टिव, सिलेक्टिव प्रोसेस था? ये फिल्ट्रेशन, ये सिलेक्टिव प्रोसेस नहीं था, ये आपका नॉन सिलेक्टिव प्रोसेस था। इसमें आपने मटेरियल को बेटा सिलेक्ट कर करके नहीं डाला था कि कौन सी चीज आपको फिल्ट्रेट में भेजनी है, कौन सी चीज आपने ब्लड में रखनी है। ये जो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस थी इसमें केवल सिर्फ इतनी सी बात थी कि जो जो आपके सब्सटेंस बेटा इन जो अपर्चर थे, है ना बेटा, कैपिलरी के जो अपर्चर थे, जो कैपिलरी के पोर्स थे, जो जो सब्सटेंस उन पोर्स से छोटे रहेंगे वो तो निकल के फिल्ट्रेट के अंदर पहुंच जाएंगे, और जो जो सब्सटेंस बड़े होंगे वो आपके अभी भी कहां रह गए, वो अभी भी ब्लड में ही रह गए। तो अगर मैं फिल्ट्रेट की कंपोजिशन की बात करना चाहूं बेटा तो इसमें क्या था आपका, क्या इसमें वाटर प्रेजेंट था, अगर इसमें क्या क्या प्रेजेंट था उसके बारे में बात करते हैं बेटा। क्या इसमें आपका वाटर था, यानी कि नंबर वन बेटा आपका इसमें वाटर प्रेजेंट था, इसमें आपका ग्लूकोज प्रेजेंट था, इसमें आपके क्या मिनरल्स प्रेजेंट थे, बिल्कुल प्रेजेंट थे, मिनरल्स भी प्रेजेंट थे। इसमें बेटा आपके अमाइनो एसिड, फैटी एसिड और नाइट्रोजनस वेस्ट, यानी जैसे बात करें यूरिया, ये सारी चीजें जो है इसमें प्रेजेंट थी। Water, glucose, mineral, vitamin, amino acid, fatty acid, urea, ये सारी चीजें आपके फिल्ट्रेट में प्रेजेंट थी।
लेकिन अगर मैं बात करूं इस फिल्ट्रेशन के बारे में बेटा, तो ये जो सब्सटेंस थे ये आपके फिल्ट्रेट में आए हैं, तो इनमें क्या आपका हर चीज आप यूरिन में निकालना चाह रहे हो? जैसे इसमें बात करूं बेटा वाटर की, ग्लूकोज की, मिनरल्स की, amino acid, fatty acid, vitamins, क्या इनको आप लोग यूरिन में जाने दोगे? अरे आप लोग बेटा डाइट ले रहे हो, उसमें से ग्लूकोज प्रोड्यूस कर रहे हो, ग्लूकोज ले रहे हो आप, एनर्जी दे रहा है वो आपको, और आप क्या उसको यूरिन में जाने दोगे? आप उसको यूरिन में नहीं जाने दे सकते। जो चीज आपने बेटा खुद बाहर से ली है, ग्लूकोज आप खुद फूड के फॉर्म में लेने की कोशिश कर रहे हो, आप लोग बाहर से मांग रहे हो ग्लूकोज कि भाई ग्लूकोज दो एनर्जी के लिए, और उसको आज आप कह रहे हो कि यूरिन के थ्रू बाहर जाने दोगे। तो ये जो प्रोडक्ट थे बेटा, इसमें कुछ एसेंशियल प्रोडक्ट भी प्रेजेंट थे ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट के अंदर। जैसे बात करें आपके ये ऊपर, ये जो मैंने कुछ यहां लिख रखी है बेटा, इसमें आपके ये जो प्रोडक्ट हैं ये आपके एसेंशियल प्रोडक्ट हैं। अगर इनके बारे में बात करें तो ये कैसे हैं बेटा, एसेंशियल है बॉडी के बॉडी के लिए, यानी आप इन प्रोडक्ट्स को बॉडी के बाहर निकलने नहीं दे सकते। ये आपको बॉडी में चाहिए, आपको ग्लूकोज चाहिए, मिनरल्स चाहिए, विटामिन्स चाहिए, अमाइनो एसिड चाहिए, ये सारी चीज आपको बॉडी में रखनी है, इनको आप बाहर नहीं जाने दे सकते। लेकिन क्या हुआ कि आपके फिल्ट्रेट में ये चीजें जो है नीचे आ चुकी थी, क्योंकि इनका जो साइज था वो कैपिलरी के पोर से, उनके अपर्चर से छोटा था, और ये नॉन सिलेक्टिव प्रोसेस होने के कारण आपके अल्ट्रा फिल्ट्रेशन में इन चीजों को बाहर निकाल दिया गया। तो ये आपके अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की पहली गलती थी कि अल्ट्रा फिल्ट्रेशन ने जो चीज आपके लिए जरूरी थी वो भी बाहर निकाल दी थी। यानी कि अगर आप सिर्फ अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के भरोसे रहते बेटा, तो आपके काफी सारे एसेंशियल सब्सटेंस भी बॉडी से बाहर निकाल दिए जाते। यानी कि ये जो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन में कुछ कमी आई बेटा, और इसने क्या किया, कुछ आपके जो एसेंशियल प्रोडक्ट थे उनको भी बाहर निकाला। अब ये जो प्रोडक्ट हैं ये अल्ट्रा फिल्ट्रेशन से तो गलती हुई, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन ने तो जाने दिए आगे की तरफ, लेकिन हम इनको बॉडी से बाहर नहीं निकाल सकते। तो अब क्या किया जाए, तो अब इन चीजों को फिर से ब्लड में डाला जाएगा, और इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं बेटा Reabsorption, जो है आपका मैकेनिज्म ऑफ Urine Formation का second topic, second part, second step है बेटा, है ना। इसमें क्या रहेगा आपका कि जो जो एसेंशियल प्रोडक्ट आपके ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में आ चुके हैं वो बॉडी के लिए जरूरी हैं, आप उनको उठाओगे और फिर से कहां डालोगे, उनको फिर से बेटा ब्लड में डालोगे। लेकिन यहां नेफ्रॉन में ब्लड कहां प्रेजेंट है? अगर बात करें बेटा तो आपका जो इफरेंट आर्टेरियोल था, आपका जो इफरेंट आर्टेरियोल आया है वो बेटा आपका चारों तरफ कहां है, वो रीनल ट्यूब्यूल के आपके नेफ्रॉन के चारों तरफ तरफ रैप होकर रखा है, जिसको आप लोग कह रहे हो ट्यूबुलर कैपिलरी, यानी आपके इनके पीसीडी, लूप ऑफ हेनले, डीसीडी, यहां पेरीट्यूबुलर कैपिलरी प्रेजेंट है। जैसे आपका नेफ्रॉन का पार्ट, तो इसमें चारों तरफ क्या प्रेजेंट है बेटा आपकी पेरीट्यूबुलर कैपिलरी, और इसके अंदर ब्लड फ्लो कर रहा है। आप जो भी एसेंशियल मटेरियल आपके इन पीसीडी, लूप ऑफ हेनले, डीसीडी इनमें फ्लो कर रहे हैं, क्योंकि वो फिल्ट्रेट में आ चुके थे, आप यहां से उठाओगे और उनको ब्लड में डाल दोगे, और यही प्रोसेस क्या कहलाएगी, रीएब्जॉर्प्शन। क्योंकि आपका जो बेटा मटेरियल था, आपने जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट तैयार किया था वो आपका लगभग 180 लीटर था, यानी कि जो आपने फिल्ट्रेट रेडी कर रहे हो आप एक दिन में बेटा, वो आपके 180 लीटर है, यानी कि आपका जो फिल्ट्रेट रेडी हुआ वो 180 लीटर। क्या आप एक दिन में 180 लीटर यूरिन प्रोड्यूस कर रहे हो? नहीं। यानी जो आपका यहां तैयार हुआ, जो वुमेन्स कैप्सूल के नीचे तैयार हुआ, वो 180 लीटर है पर डे। और अगर हम बात करें यूरिन की, तो बेटा एक दिन में लगभग 1 टू 1.5 लीटर यूरिन जो है वो निकाली जाती है, जो बेटा प्रोड्यूस की जाती है। यानी यहां था आपका 180 लीटर और यहां आपको मिला 1 टू 1.5 लीटर, तो फिर सारा का सारा कहां चला गया? यानी कि जब आपने स्टार्टिंग में बात की तो आपको दिख रहा है कि 180 लीटर मटेरियल है हमारे पास, और जब आपने नेफ्रॉन खत्म किया, आप लोग आगे की तरफ बढ़ते गए, तो आपको मिला सिर्फ कितना, 1 से 1.5 लीटर। तो बाकी मटेरियल कहां गया? और बाकी मटेरियल जो था बेटा आपका वो पहुंच चुका है ब्लड के अंदर, और इसी को आपने बोला रीएब्जॉर्प्शन। यानी कि आपका जो मटेरियल था, अगर रीएब्जॉर्प्शन की बात करें तो ये रीएब्जॉर्प्शन क्या थोड़ा बहुत है या फिर काफी इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा हो रहा है ये, तो ये बड़ा बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर रीएब्जॉर्प्शन की वैल्यू की बात करें तो ये भी काफी ज्यादा है। अगर मैं बात करूं टोटल ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट की, तो लगभग उसका 99% जो मैटर था वो वापस ब्लड में जा चुका है। यानी कि रीएब्जॉर्प्शन के समय बेटा क्या हुआ कि आपका 99% जो ग्लोमेर-, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट है वो वापस ब्लड में डाल दिया जाएगा, क्योंकि आपने प्रोड्यूस किया 180 लीटर और यूरिन बनाई आपने 1 टू 1.5 लीटर, यानी लगभग 178.5 लीटर, लगभग 90% जो फिल्ट्रेट था वो आपने फिर से ब्लड में डाल दिया। किसके लिए? क्योंकि ये आपके लिए एसेंशियल था। आप इतना वाटर लॉस नहीं कर सकते एक दिन में। अगर आप लोग एक दिन में अपने बोल रहे हो बॉडी से 180 लीटर वाटर लॉस करोगे तो बड़ा बॉडी में पानी कहां से लाओगे इतना, यानी कि आप इतना नहीं कर पा रहे थे। और यहां बेटा एक टर्म और मैं आपको क्लियर करता हूं, ये जो प्रोसेस है हमारी, इसको हम लोग नाम दे रहे हैं बेटा रीएब्जॉर्प्शन। इसको हम क्या बोल रहे हैं, रीएब्जॉर्प्शन। एक होता है आपका बेटा रीएब्जॉर्प्शन और एक होता है हमारे पास बेटा एब्जॉर्प्शन। एक होता है हमारे पास एब्जॉर्प्शन।
अगर मैं बात करूं रीएब्जॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन के बारे में तो इनमें कोई डिफरेंस है क्या? इनका मतलब क्या मैटर है बेटा ना, कि एक को बोल रहे हो रीएब्जॉर्प्शन, एक को बोल रहे हो एब्जॉर्प्शन। अगर मैं बात करूं बेटा किसी सब्सटेंस की, वो सब्सटेंस आपका ब्लड में पहली बार डाला जा रहा है, वो आपका कहलाएगा एब्जॉर्प्शन। अगर कोई भी सब्सटेंस आपके ब्लड में पहली बार गया तो वो आपका एब्जॉर्प्शन, और अगर उसको दूसरी बार डाला गया है तो वो आपका रीएब्जॉर्प्शन। यानी जैसे बात करो बेटा, ये आपका nephron, PCT, loop of Henle, DCT and collecting duct, ठीक है बेटा। यहां आपकी इंटेस्टाइन, ये आपकी इंटेस्टाइन है, एलिमेंट्री कैनाल है बेटा, ये आपकी क्या है, एलिमेंट्री कैनाल। आपने क्या किया, एक ग्लास में बेटा ग्लूकोन डी घोला, ग्लूकोज डाला और आप लोगों ने पिया। तो जो आपने ग्लूकोन डी बेटा वाटर के साथ लिया, वो ग्लूकोज आपका कहां जाएगा, एलिमेंट्री कैनाल में। और एलिमेंट्री कैनाल से ये जो भी मटेरियल था आपका बेटा ब्लड वेसल्स के अंदर पहुंच जाएगा। ये होता है आपका एब्जॉर्प्शन, क्योंकि ये पहली बार हुआ है। आपने किसी चीज का इंटेक किया, वो आपकी इंटेस्टाइन एलिमेंट्री कैनाल में पहुंचा, वहां से वो ब्लड में डाला गया, यानी कि पहली बार अगर वो ब्लड में एंटर कर रहा है तो वो आपका रीएब्जॉर्प्शन। और यही ग्लूकोज, यही ग्लूकोज जब आपका ब्लड में प्रेजेंट था तो फिल्ट्रेशन के टाइम पर यह बाहर निकल गया। यानी कि अगर बात करें बेटा, यही जो ग्लूकोज था आपका, ठीक बेटा, जब फिल्ट्रेशन हुआ तो फिल्ट्रेशन के टाइम पर क्या रहा कि यही जो ग्लूकोज आया आपका बेटा फिल्ट्रेट के अंदर आ गया, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट के पास आ गया। अब आपने क्या किया, इसी वाले ग्लूकोज को सेकंड टाइम यहां से उठाया और पेरिट्यूबुलर कैपिलरी के थ्रू आपने इसको फिर से क्या किया, फिर से ब्लड में डाला, इसको फिर से ब्लड में डाला। यानी कि यही ग्लूकोज बेटा पहली बार इंटेस्टाइन यानी एलिमेंट्री कैनाल से ब्लड में डाला गया है और ये अब बाहर निकल चुका था, ये सेकंड टाइम ब्लड में डाला जा रहा है। और जब कोई भी चीज ब्लड में सेकंड टाइम डाली जाए तो वो रीएब्जॉर्प्शन है। इसीलिए हमने बोला बेटा ग्लूकोज का यहां क्या हुआ, रीएब्जॉर्प्शन हुआ। एब्जॉर्प्शन का मतलब कोई भी चीज ब्लड में पहली बार डाली जा रही है, रीएब्जॉर्प्शन का मतलब है कि कोई भी चीज ब्लड में सेकंड टाइम डाली जा रही है। इतनी बात क्लियर है, बहुत बढ़िया। अगर हम बात करें बेटा रीएब्जॉर्प्शन के बारे में कि ये कहां हो रहा है, तो बेटा जो हमारा रीएब्जॉर्प्शन है वो आपके रीनल ट्यूब्यूल यानी कि आपका पीसीटी, आपका लूप ऑफ हेनले, आपका डीसीटी और आपके कलेक्टिंग डक्ट में भी होगा। यानी कि साइट ऑफ रीअब्जॉर्प्शन आपका क्या क्या रहेगा, पीसीटी रहेगा, लूप ऑफ हेनले रहेगा, डीसीटी रहेगा और क्या रहेगा, कलेक्टिंग डक्ट रहेगा। यानी कि इन चारों के अंदर आपका क्या हो रहा है बेटा, रीअब्जॉर्प्शन किया जा रहा है। जो मटेरियल निकल चुका है और वो एसेंशियल है, उनको वापस ब्लड में कहां कहां से लाया जा रहा है, पीसीटी से लाया जा रहा है बेटा, डी, लूप ऑफ हेनले से लाया जा रहा है, डीसीटी से लाया जा रहा है और कलेक्टिंग डक्ट में लाया जा रहा है।
अगर इस प्रोसेस की हम लोग बात करें कि ये जो प्रोसेस है ये कैसी रहेगी आपकी बेटा, एक्टिव प्रोसेस होगी या फिर आपकी ये जो है पैसिव प्रोसेस रहेगी, ये सिलेक्टिव होगी या फिर नॉन सिलेक्टिव रहेगी, कैसी प्रोसेस होने वाली है ये। तो अगर हम बात करें फिल्ट्रेशन के बारे में तो वहां हमसे गलती हो चुकी थी, इसीलिए हमने क्या किया बेटा, जो आपका ये, ये जो प्रोसेस है बेटा आपकी रीएब्जॉर्प्शन, इसमें बात करें तो ये आपकी एक्टिव या पैसिव ये दोनों तरह से होगी, आपका एक्टिव भी होगा और ये जो है आपकी पैसिव भी होने, होने, होने वाली है। यानी रीएब्जॉर्प्शन तो रहेगा बेटा आपका, एक्टिव भी होगा और आपका पैसिव भी होगा, ठीक है बेटा। अब इसमें एक्टिव कैसे पैसिव कैसे, मतलब कि हम क्या माने बेटा कि कौन कौन सा जो हमारा जो है बेटा एक्टिव होने वाला है और कौन कौन सा पार्ट जो बेटा हमारा जो है वो पैसिव होने वाला है, क्योंकि ये जो प्रोसेस है आपकी दोनों तरफ से हो रही है बेटा, आपकी एक्टिव प्रोसेस में एक्टिव, एक्टिव, एक्टिव मीन से भी हो रही है और ये जो बेटा पैसिव मीन ऑफ ट्रांसपोर्टेशन दोनों से हो रही है। एक्टिव यानी कि आपकी एनर्जी यूज होगी और पैसिव जिसमें आपकी एनर्जी यूज होने वाली नहीं है। तो किन सब्सटेंस में बेटा आपका एनर्जी यूज होने वाली है और किन किन में नहीं यूज होने वाली है, उनकी बात करते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं बेटा आपकी, ये आपका वुमेन्स कैप्सूल, ठीक है, आपकी पीसीटी, आपकी लूप ऑफ हेनले, डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट। यहां बगल में आपकी चल रही है बेटा कौन, पेरीट्यूबुलर कैपिलरी। अगर कोई मटेरियल, अगर बेटा कोई भी मटेरियल आपका प्रेजेंट है फिल्ट्रेट के अंदर ज्यादा कंसंट्रेशन में और ब्लड में कम है, तो वो पैसिवली हो जाएगी, उसमें आपको एनर्जी यूज ही नहीं करनी। फिर से सुने, अगर आपका कोई भी सब्सटेंस फिल्ट्रेट में ज्यादा और ब्लड में कम, तो वो फिल्ट्रेट से ब्लड की तरफ अपने आप चला जाएगा और आपको कोई एनर्जी का यूज नहीं करना। यानी कि जो जो सब्सटेंस आपके फिल्ट्रेट में ज्यादा और ब्लड में कम, वो उनका बेटा जो रीअब्जॉर्प्शन है वो होगा पैसिवली। और जो जो सब्सटेंस आपके फिल्ट्रेट में कम है और ब्लड में ज्यादा है उनका होगा एक्टिवली। अगर आप लोगों के पास कोई सब्सटेंस है बेटा वो फिल्ट्रेट में कम है ब्लड में ज्यादा है, तो आपको कम से ज्यादा की तरफ देना पड़ रहा है, तो आपको धक्का देना पड़ेगा उसको कि भाई जा यहां से, है ना, और धक्का देने में आपकी एनर्जी लगेगी, तो ये एक्टिव ट्रांसपोर्ट रहेगा। और अगर कोई चीज आपकी पहले से फिल्ट्रेट में ज्यादा है और ब्लड में कम है, तो फिल्ट्रेट से ब्लड की तरफ वो जो है अपने आप निकल जाएगा, आपको कोई एनर्जी का यूज नहीं करना पड़ेगा और आपका बेटा जो प्रोसेस रहेगी वो पैसिव रहेगी। अगर मैं बात करूं बेटा कौन कौन से पैसिव हैं कौन कौन से एक्टिव हैं, तो आपको याद रखने हैं चार सब्सटेंस ऐसे हैं जिनका पैसिवली रीअब्जॉर्प्शन हो रहा है, बाकी सबका एक्टिवली। अगर बात करें बेटा एच टू ओ वाटर के बारे में, C L minus, H C O three minus and nitrogenous waste जैसे यूरिया, ये चार सब्सटेंस इनका आपका बेटा रीअब्जॉर्प्शन होगा पैसिवली, बाकी सबका होगा actively. H two O, C L minus, H C O three minus and nitrogenous waste urea, ये चार प्रोडक्ट आपको याद रखने हैं जिनका बेटा रीअब्जॉर्प्शन होने वाला है आपका पैसिवली, एंड बाकी जो भी सब्सटेंस हैं उनका आपका जो ट्रांसपोर्ट है बेटा वो होने वाला है आपका एक्टिवली। जैसे मैं बात करूं बड़ा वाटर के बारे में, तो आपका वाटर काफी निकल चुका था, आपने 180 लीटर प्रोड्यूस किया है, वो काफी ज्यादा है, तो वो अपने आप ब्लड की तरफ चला जाएगा। अगर मैं बात करूं, एक दिन में बेटा 180 लीटर प्रोड्यूस किया था, है ना। अगर मैं बात करूं ग्लूकोज के बारे में, तो आपने जो ग्लूकोज था बेटा वो ब्लड में से क्या बहुत ज्यादा निकला होगा क्या? नहीं, क्योंकि आपके ब्लड के प्लाज्मा का भी बेटा सिर्फ 20% फिल्टर हुआ है, तो थोड़ा बहुत ग्लूकोज नीचे आया है, ग्लूकोज आया है लेकिन कम आया है। अभी भी देखें तो ब्लड में ग्लूकोज ज्यादा है फिल्ट्रेट के कंपैरिजन में, तो आपको जो ग्लूकोज है बेटा उसको आप लोगों को एनर्जी देके अंदर डालना पड़ेगा, यानी कि जो आपके फिल्ट्रेट में जो ग्लूकोज प्रेजेंट था उसको बेटा ट्यूबुलर कैपिलरी के, पेरीट्यूबुलर कैपिलरी के अंदर आपको अभी भी कैसे एनर्जी का यूज करके डालना पड़ेगा, और एनर्जी का यूज हो रहा है तो आपकी प्रोसेस कैसी हो गई, एक्टिव हो गई। यानी चार सब्सटेंस आपके पैसिवली रीएब्जॉर्ब होंगे, बाकी सब आपके एक्टिवली रीएब्जॉर्ब होंगे, जिनकी कंसंट्रेशन फिल्ट्रेट में कम, ब्लड में ज्यादा, तो बेटा आपका एक्टिवली रीअब्जॉर्ब होगा। और अगर किसी की कंसंट्रेशन जो है फिल्ट्रेट में ज्यादा और ब्लड में कम, तो वो आपका पैसिवली रीअब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। ये बात क्लियर है कि नहीं है? तो अगर बात करें बेटा रीअब्जॉर्प्शन की फिर से, तो अगर देखो जो आपका फिल्ट्रेशन के समय पे जो आपका वॉल्यूम था वो कितना प्रोड्यूस हुआ बेटा, वो हुआ आपका 180 लीटर, और लेकिन जो यूरिन निकली वो आपकी ओनली 1.5 लीटर, यानी 1 टू 1.5 लीटर प्रोड्यूस हुई बेटा। आपका जो टोटल फिल्ट्रेट का लगभग 99% जो है मटेरियल वो रीएब्जॉर्ब हो चुका है। आपका जो रीएब्जॉर्प्शन चल रहा है बेटा वो दोनों तरह से चल रहा है, एक्टिवली भी और पैसिवली भी। पैसिव की बात करें तो बेटा मैंने आपको चार सब्सटेंस बताए, एक आपको याद रखना है एच टू ओ, एक C L minus, H C O three minus and nitrogenous waste, nitrogenous waste जैसे बेटा आपका यूरिया। ये सारी चीजें आपकी पैसिवली होने वाली हैं। इसके अलावा आपका एक्टिवली, जैसे बात करो मिनरल्स की, विटामिन्स की, ग्लूकोज की, अमाइनो एसिड की, फैटी एसिड की, ये सब आपका एक्टिवली जाएगा। बेटा जब आपका रीएब्जॉर्प्शन चल रहा था तो रीएब्जॉर्प्शन के समय पे जब डीसीटी की बारी आई तो डीसीटी में जब रीएब्जॉर्प्शन की बारी आई तो डीसीटी ने एक कंडीशन रखी। उसने बोला कि रीएब्जॉर्प्शन सिर्फ तब होगा जब आप कुछ दोगे, और उसने डिमांड की बेटा हार्मोन की। यानी कि जब डीसीटी में रीएब्जॉर्प्शन हुआ तो उसके लिए हार्मोन की जरूरत पड़ी। डीसीटी ने कंडीशन रख दी, अगर आपको रीएब्जॉर्प्शन करवाना है तो हार्मोन लेके आओ। यानी कि यहां जो आपका रीएब्जॉर्प्शन हुआ वो बेटा हार्मोन के प्रेजेंस में हुआ, यानी डीसीटी की एक कंडीशन थी रीएब्जॉर्प्शन करवाने के लिए, इसीलिए इसको बोलते हैं कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन। अगर आपसे कोई पूछता भी है कि कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन कहां चल रहा है, तो बेटा आपका डीसीटी के अंदर कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन चल रहा है। और ऐसा क्यों चल रहा है? क्योंकि वहां आपकी एक कंडीशन रखी हुई है डीसीटी की कि हमें हार्मोन दो और रीएब्जॉर्प्शन लो। इसकी और बात करेंगे आगे, है ना बेटा। अभी जो है इसमें रीएब्जॉर्प्शन आपका चल रहा है बेटा, इसमें क्या हुआ, पीसीटी में कैसे हो रहा है, डीसीटी में किस तरह से हो रहा है, लूप ऑफ हेनले में किस तरह से हो रहा है, कलेक्टिंग डक्ट में किस तरह से हो रहा है, इनका जो टोटल है बेटा वो आपको पढ़ाएंगे जब आपको पढ़ाया जाएगा पार्ट ऑफ है ना रीनल ट्यूब्यूल, नेफ्रॉन के अलग अलग पार्ट्स का फंक्शन पढ़ाएंगे। पीसीटी का क्या फंक्शन है, लूप ऑफ हेनले का क्या है, डीसीटी का क्या है, कलेक्टिंग डक्ट, इनको जब अलग से पढ़ाया जाएगा तब इसमें एक एक स्टेप बताया जाएगा कि रीअब्जॉर्प्शन किस तरह से हो रहा है, किसका कैसे हो रहा है, कहाँ हो रहा है, कौन से सब्सटेंस का कहाँ हो रहा है, कहाँ नहीं हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है, ये सारी बातें आएंगी उधर, है ना बेटा। अभी आपको जो है रीअब्जॉर्प्शन क्या है, किस तरह से हो रहा है, किस किस चीज का हो रहा है, ये सब याद रखना है, ठीक। अगर बात करें आगे की बेटा रीअब्जॉर्प्शन के बारे में, तो जो रीअब्जॉर्प्शन में क्या हुआ, अगर रीअब्जॉर्प्शन की डेफिनेशन के बारे में बात करें या फिर देखें ये क्या था, तो इसमें क्या था बेटा कि आपके जो जो एसेंशियल प्रोडक्ट थे उनको फिल्ट्रेट से उठा के आपको ब्लड में डालना पेरिट्यूबुलर कैपिलरी के थ्रू, ये प्रोसेस आपकी क्या है, यही प्रोसेस आपकी रीअब्जॉर्प्शन है। यानी essential substance transfer into blood from glomerular filtrate through renal tubule, यानी कि रीनल ट्यूब्यूल के थ्रू बेटा आपने क्या किया, इन चीजों को उठाया, आपने क्या किया, रीनल ट्यूब्यूल में से आपने इन चीजों को उठाया फिल्ट्रेट में से और आपने डाला किसके अंदर, ब्लड के अंदर, ठीक। यही आपकी क्या प्रोसेस थी, आपकी रीअब्जॉर्प्शन की थी। अगर देखें बेटा glucose, amino acid, Na plus, ETC, इनका रीअब्जॉर्प्शन आपका हो रहा है एक्टिवली, क्योंकि ये फिल्ट्रेट में कम है, ब्लड में ज्यादा है, इसलिए जो आपको बेटा इसमें एनर्जी लगानी पड़ेगी, इसलिए आपका एक्टिव ट्रांसपोर्ट। लेकिन बात कर रहे हैं हम लोग किसकी बेटा, नाइट्रोजनस वेस्ट की, जैसे यूरिया आपका, वाटर की, C L minus, H C O three minus, इनका जो बेटा आपका रीअब्जॉर्प्शन है वो कैसा हो रहा है, पैसिवली, क्योंकि इसमें आपकी जो फिल्ट्रेट में इनकी कंसंट्रेशन ज्यादा है तो आपको कोई भी एनर्जी नहीं लगानी पड़ रही। ये बेटा आपकी बात हुई रीअब्जॉर्प्शन के बारे में। ये रीअब्जॉर्प्शन क्यों था, क्योंकि आपके कुछ छोटे छोटे पार्टिकल आपके जब फिल्ट्रेशन में आपके फिल्ट्रेट के अंदर पहुंच चुके हैं और वो यूरिन के थ्रू बाहर जाने वाले थे, वो हमारी बॉडी के लिए एसेंशियल थे, तो हमें उनको वापस लेके आना था, तो ये आपका रीअब्जॉर्प्शन करवाया गया। यानी रीअब्जॉर्प्शन का रीजन था बेटा कि कोई भी अगर एसेंशियल प्रोडक्ट यूरिन में जा रहा है तो उसको वापस ब्लड में लेके आओ। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की पहली गलती जो थी। अब क्या हुआ कि आपके कुछ वेस्ट प्रोडक्ट बेटा ऐसे भी थे जिनका साइज आपके ग्लोमेरुलर कैपिलरी के अपर्चर से बड़ा था, लेकिन वो वेस्ट प्रोडक्ट थे, और फिल्ट्रेशन के समय पे क्या हुआ, वो आपके ब्लड में ही रह गए। यानी कि अगर मैं बात करूं बेटा, जैसे ये आपका वुमेन्स कैप्सूल और यहां आपका फिल्ट्रेशन चल रहा है, तो कुछ प्रोडक्ट ऐसे थे जो आपके अपर्चर से बड़े हैं लेकिन वो वेस्ट हैं, आप उनको बॉडी में नहीं रखना चाहते, लेकिन फिल्ट्रेशन ने उनको बाहर निकाला ही नहीं। फिल्ट्रेशन ने क्यों नहीं निकाला, क्योंकि फिल्ट्रेशन ने बोला भाई अपन कोई सिलेक्टिव प्रोसेस नहीं है, अपन सिलेक्ट करके मटेरियल नहीं डालेंगे, जो जो छोटे हैं वो वो निकल जाओ और जो जो अपर्चर से बड़े हैं वो वो ब्लड में ब्लड में पड़े रहो। अब ये जो वेस्ट प्रोडक्ट थे कुछ, वो साइज में बड़े थे, वो नहीं निकल पाए अपर्चर के थ्रू। अब वो नहीं निकल पाए तो क्या उनको ब्लड में एक्यूमुलेट करके रखोगे भाई?
अब नहीं, वो आखिर पे वेस्ट प्रोडक्ट है। और हमने यूरिन का फॉर्मेशन क्यों किया है? क्योंकि हम क्या चाह रहे थे कि बॉडी में जो भी वेस्ट प्रोडक्ट जनरेट हुआ है वो आपके यूरिन के थ्रू बाहर निकाल दिए जाएं। लेकिन अल्ट्रा फिल्ट्रेशन ने क्या किया कि वेस्ट होने के बाद भी उनको फिल्ट्रेट में नहीं डाला और ब्लड में रखा है। तो अब क्या किया जाएगा? Reabsorption में आपने फिल्ट्रेट से एसेंशियल मटेरियल को उठा के ब्लड में डाला। अब आप क्या करोगे कि आप लोग जो वेस्ट था उसको ब्लड से उठाओगे और फिल्ट्रेट में डालोगे, और यही आपकी तीसरी प्रोसेस है बेटा, थर्ड स्टेप है Mechanism of Urine Formation का, जिसका नाम है ट्यूबुलर सीक्रेशन। यानी कि जो अगला स्टेप है बेटा वो है हमारा ट्यूबुलर सीक्रेशन के बारे में। ट्यूबुलर सीक्रेशन का क्या मतलब है बेटा कि आपके फिल्ट्रेशन के बाद भी अगर कोई वेस्ट मटेरियल, जैसे मैं बात करूं बेटा आपके है ना क्रेटिनिन है ना बेटा, हिप्यूरिक एसिड, इस तरह के कुछ केमिकल्स, कुछ ड्रग्स जो हम लोग इंटेक कर रहे हैं, कुछ ड्रग्स हैं, कुछ केमिकल्स बेटा ये जो बड़े हैं साइज में, लेकिन ये बड़े होने की वजह से ये फिल्ट्रेट में नहीं निकल पाए और आपको इनको बॉडी से बाहर निकालना था, तो इसके लिए भी वही तरीका रहेगा कि आप जब, जब आपका फिल्ट्रेट आ रहा है बेटा यहाँ रीनल ट्यूब्यूल से होते हुए, तब आप क्या करो, आप लोग पेरिट्यूबुलर कैपिलरी से ये लोग पड़े, यहाँ ब्लड में पड़ा हुआ है मटेरियल, यहाँ ब्लड में पड़ा हुआ है। अगर मैं इसको देखना चाहूँ बेटा ये आपके फिल्टर ट्यूबुलर सीक्रेशन को, तो बेटा ये रहेगा आपका वुमेन्स कैप्सूल, यहाँ आपका रीनल ट्यूब्यूल, और ये साथ में चल रही है आपकी बेटा पेरिट्यूबुलर कैपिलरी, यहां से ये निकल के आई पैरेलल, ये चल रही है आपकी पेरिट्यूबुलर कैपिलरी। अगर आपका कोई एसेंशियल मटेरियल यहां आ चुका है तो आप क्या कर रहे हो, इसको वापस उठा के ब्लड में डाल रहे हो, ये कहला रहा है आपका Reabsorption. और अगर कोई मटेरियल बड़े होने की वजह से वो अभी भी ब्लड में पड़ा हुआ है और आप इसको निकाल के फिल्ट्रेट में डाल रहे हो, ये प्रोसेस आपकी क्या कहला रही है बेटा, ट्यूबुलर सीक्रेशन। सीक्रेशन इसमें किस किस का होगा, आपके कुछ आइंस का होता है बेटा। अगर ट्यूबुलर सीक्रेशन की बात करें तो कुछ आइंस का सीक्रेशन हो रहा होगा, आपके कुछ वेस्ट प्रोडक्ट, कुछ केमिकल्स, कुछ ड्रग्स, हिप्यूरिक एसिड है ना, केराटिनिन, इन सब का जो है आपका ट्यूबुलर सीक्रेशन किया जाएगा। और ट्यूबुलर सीक्रेशन क्यों हुआ, क्योंकि ये वेस्ट प्रोडक्ट फिल्ट्रेशन के बाद भी ब्लड में पड़े हुए हैं, वेस्ट हैं, हम इनको बॉडी में नहीं रख सकते, हमें यूरिन के थ्रू बाहर निकालना है, लेकिन फिल्ट्रेशन ने इनको बाहर नहीं निकाल पाया, तो हम इनको क्या करेंगे, ब्लड से बाहर निकालेंगे पेरिट्यूबुलर कैपिलरी के होते हुए, और रीनल ट्यूब्यूल की हेल्प से इनको ब्लड में डाल देंगे। ठीक है बेटा। अब अगर बात करें इस बेटा सीक्रेशन के बारे में, तो इसमें कुछ आयंस का भी सीक्रेशन किया जाता है।
आयंस का जैसे बेटा H प्लस के प्लस, और ये जो H प्लस वगैरह आयंस का सीक्रेशन कर रहे हो आप, ये आपके बॉडी के लिए वेस्ट नहीं है, लेकिन फिर भी आपने इनका सीक्रेशन किया। और बेटा इन आयंस का जो सीक्रेशन किया गया वो किया गया पीएच मेंटेन के लिए। आपकी जो बॉडी की बेटा पीएच है उस पीएच के मेंटेनेंस के लिए आपके इन आयंस का भी सीक्रेशन किया गया। यानी कि ट्यूबुलर सीक्रेशन एक तो वेस्ट मटेरियल को बेटा एलिमिनेट करने में हेल्प कर रहा है, सेकंड ये हेल्प कर रहा है आपका पीएच मेंटेन में, यानी कि आपके पीएच को भी बेटा मेंटेन करके रख रहा है। अगर बात करें बेटा ट्यूबुलर सीक्रेशन की तो आपका क्या है, release of large waste product from blood into glomerular filtrate by renal tubule. यानी आपके जो लार्ज वेस्ट प्रोडक्ट रह चुके हैं बेटा ब्लड में, उनको उठा के आपको किसमें डालना है, फिल्ट्रेट में डालना है। Helps in maintenance of ionic and acid base balance, यानी कि आयनिक एंड बेटा पीएच मेंटेन में भी ये हेल्प कर रहा है। During urine formation tubular secretion secrete substance like H plus, K plus and amino and ammonia in the filtrate. इन सब का भी अभी बेटा आपका जो है सीक्रेशन किया जा रहा है। अगर बात करें आपके सीक्रेशन के बारे में बेटा, तो आपका सीक्रेशन एक एक्टिव प्रोसेस है, यानी कि सीक्रेशन में आपकी एनर्जी यूज होगी, यह आपका एक्टिव प्रोसेस कहलाएगा एक तरह से। और अगर मैं पार्ट्स के बारे में बात करूं बेटा आपके सीक्रेशन में, तो जो आपका सीक्रेशन रहेगा ट्यूबुलर सीक्रेशन, ये आपका बेटा पीसीटी में होगा, आपका डीसीटी में होगा और आपका कलेक्टिंग डक्ट में। आपके लूप ऑफ हेनले में बेटा ट्यूबुलर सीक्रेशन नहीं होगा। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ लेता है बेटा कल को कि ये बताओ कि इनमें से कौन सा पार्ट है रीनल ट्यूब्यूल का, PCT, DCT, loop of Henle, collecting duct, इनमें से कौन सा पार्ट है जो पीएच बैलेंस में कोई सिग्निफिकेंट रोल प्ले नहीं कर रहा, which part of renal tubule do not play significant role in pH maintenance of body, answer loop of Henle. क्योंकि पीएच मेंटेनेंस का जो काम है वो बेटा ट्यूबुलर सीक्रेशन के द्वारा किया जा रहा है। अगर लूप ऑफ हेनले के अंदर सीक्रेशन एब्सेंट तो उसका कोई रोल नहीं है पीएच मेंटेन में, यानी आपका पीएच भी मेंटेन मेंटेनेंस में भी आपके लूप ऑफ हेनले का कोई भी फंक्शन नहीं है, कोई भी वर्क नहीं है। ये था बेटा हमारा ट्यूबुलर सीक्रेशन, यानी कि हमने यूरिन का फॉर्मेशन किया। अब बेटा क्या हुआ कि आपका जो है, आपका जो भी यूरिन का फॉर्मेशन था बेटा, इसमें आपने सबसे पहले फिल्ट्रेशन किया। फिल्ट्रेशन में आपका यहाँ ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बना, और इस फिल्ट्रेट के बाद में अगर आपके कुछ एसेंशियल प्रोडक्ट थे तो उन एसेंशियल प्रोडक्ट को आपने यहाँ से फिल्ट्रेट से निकाला और आपने उसको ब्लड में पहुंचाया, प्रोसेस को रीएब्जॉर्प्शन बोला। यानी जो भी फिल्ट्रेट में एसेंशियल था वो आपका निकल चुका है और ब्लड में पहुंच चुका है। और अगर बात करें कि फिल्ट्रेट में एसेंशियल ना होकर अगर कोई ब्लड में वेस्ट प्रोडक्ट प्रेजेंट है, यानी फिल्ट्रेशन के समय पे ब्लड ने कुछ वेस्ट को रख लिया, उसको जाने ही नहीं दिया, क्योंकि कैपिलरी के अपर्चर के साइज से वो बड़े थे और वो बड़े थे तो फिल्ट्रेट में नहीं पहुंच पाए, तो आपने क्या किया बेटा, उनको जो है ब्लड से निकाल के आपने कहां डाला, फिल्ट्रेट में डाला।
और आपने प्रोसेस को नाम दिया ट्यूबुलर सीक्रेशन, जो एक सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है आपका बेटा पीएच मेंटेनेंस में भी। यानी हमने यहां तक देखा बेटा आपका मैकेनिज्म ऑफ यूरिन फॉर्मेशन जो आपका तीन स्टेप में कंप्लीट हुआ, पहला अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, दूसरा रीएब्जॉर्प्शन एंड तीसरा जो है बेटा वो ट्यूबुलर सीक्रेशन। और हमने तीनों को समझा। रीएब्जॉर्प्शन, ट्यूबुलर सीक्रेशन को डिटेल में कहां हो रहा है, किस तरह से हो रहा है, ये जब पार्ट्स ऑफ आपके पीसीडी, डीसीडी इनको पढ़ाया जाएगा तब वो फिर से एक बार आएंगे। ठीक है बेटा, थैंक यू।